तो मेरे भाई आज के तीसरे मुकाबले जो खेला जाएगा वो खेला जाएगा Gujarat women versus Mumbai women's के बीच। जबरदस्त करेंगे। देखो last season grand league win हुआ था तो उम्मीद था कि सेम सीरीज स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पर भी ग्रांड लीग विन हम लोगों का हो जाए, जबरदस्त प्रॉफिट कर ले। लेकिन मेरे भाई जब टाइम खराब हो ना, जब चेंज करते हैं वो महंगा पड़ता है। देखो वीडियो टीम हम लोगों का कितना सुपर था। देखो यहाँ से ऋचा घोष को लिया गया था, मैंने भी बोला था कि एलिसा हेली का फॉर्म खराब है वो सस्ते में जाएगी, यहाँ तक सही था। ये सहसा के बारे में मैंने बताया था कि ये सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड रहेगा और ये बढ़िया कर रही है डोमेस्टिक में, 5 विकेटें ले गया, इनको भी मैंने चेंज कर दिया। इनके अलावा आर गायकवाड़ को मैंने बताया था कि 2 क्वालिटी स्पिनर है तो उस पर स्ट्रगल करेगा, इसको विकेटें दे सकता है, 2 विकेटें ले गई। इनके अलावा भाई एस मेघना को भी मैंने पिक किया था, लास्ट में मैंने बोला कि उसको चेंज करके ग्रेस हैरिस, यानी वो दोनों पिक भी सही था। और वीडियो टीम सिर्फ वीडियो टीम से खेल जाते ना, ऑल मिनी जीएल अपना होता। लेकिन क्या पता बहुत मैं, मुझे रात में नींद नहीं आया, सच बता रहा हूँ। जब एस हसा ने 5 विकेट लिया ना, मैं सोच में पड़ गया कि भाई मैंने चेंज किया क्यों, ऋचा घोष को भी क्यों यार। चलो भगवान की कृपा से इस मैच में कमबैक करेंगे। आप लोगों का सपोर्ट इसी प्रकार से रहना चाहिए, आप लोग का प्यार दुलार मिलता है, काफ़ी अच्छा लगता है काम करने में भी, नहीं तो वरना तो दिल तो टूट जाता है मेरे भाई। तो मेरे भाई नाइट के मुकाबले बहुत बुरा लगा, लास्ट मुकाबला लॉस गया तो, और वो भी खुद की गलती, क्या बोले बोल के फायदा, जितना बोलता हूँ उतना दुख पहुँचता है। खैर कोई नहीं, इस मुकाबले को अगर यदि आप हमारे साथ खेलना चाहते हो और खासकर जीएल में फिर से ज़बरदस्त करना चाहते हो, वीडियो में फिर से धमाकेदार ट्रम्प कार्ड के बारे में बताऊंगा, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल का टीम मिलेगा, पिच रिपोर्ट, प्लेइंग 11, यानी कि बेहतर से बेहतर, शानदार से शानदार टीम बनाने में जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है मेरे भाई, सारा कुछ टेलीग्राम पे ही तो देता हूँ, तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है। तो मेरे भाई जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देख रहे हैं, ये हो गया डिस्क्रिप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे नीचे मोर दिखेगा, मोर पे क्लिक करने से बड़ा दिखेगा, बड़ा में क्या दिखाई दे रहा है, टेलीग्राम चैनल का लिंक ब्लू कलर में सौरभ सामाजिक 84, इसी पे क्लिक करना है। या फिर इससे भी ज्यादा आसान है मेरे भाई, कमेंट देख रहे हो ना, फर्स्ट कमेंट पे ही क्लिक करोगे, फर्स्ट कमेंट पे क्लिक करोगे तो फर्स्ट कमेंट पे ही टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, सेम वही सौरभ सामाजिक 84 ब्लू कलर में, इसको क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे। और यहाँ पर आपको 54 के सब्सक्राइबर के आसपास दिखेगा, यहीं पे जुड़ना। ये ओरिजिनल चैनल है, बिल्कुल फ्री में सारा अपडेट वगैरह प्रॉफिटेबल जो भी हो सब कुछ यहाँ पर ही दिया जाता है मेरे भाई। तो मेरे भाई सबसे पहले प्रोबेबल प्लेइंग 11 की बात की जाए तो गुजरात वुमेन्स फर्स्ट मुकाबला खेलने वाली है बेथ मूनी। बेथ मूनी ये ऑस्ट्रेलिया से है, लेकिन देखोगे ओडीआई और टी ट्वेंटी में थोड़ा सा स्ट्रगल कर रही थी। हालांकि टेस्ट जो हुआ अभी साउथ अफ्रीका के खिलाफ इन्होंने अच्छा किया, तो बेथ मूनी को ट्राई करेंगे, लेकिन कैप्टन वीसी देना थोड़ा सा दिक्कतें आएगा।
पी लिचफील्ड का देखोगे करियर रिकॉर्ड बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन रिसेंट फॉर्म खराब चल रहा है, याद रखना। पावर प्ले खेल गई तो 40-45 रन पावर प्ले में ही मार जाएगी, वरना पावर प्ले में ही निपट जाएगी। हरलीन दियोल की बात करें, टाइम आने पे पार्ट टाइम गेंदबाजी कर जाती है, लेकिन गेंदबाजी करने के चांस बहुत कम है। लेकिन ये जो बल्लेबाजी करते हैं ना भाई, ओडीआई की तरह बल्लेबाजी करते हैं, आक्रामक बल्लेबाज नहीं है, गेंदों को ज़्यादा लेती है। तो इंडिया के पिच में इंडिया के प्लेयर को थोड़ा सा इज्जत देना चाहिए। जैसे नाइट में मैंने एस मेघना के बारे में बताया कि उन्होंने 50 जड़ा, तो ऐसे प्लेयर वर्क करते हैं, थोड़ा सा नज़र रखना, अनुभव की कमी तो नहीं है। ये गार्डनर ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करेगा, साथ में बल्लेबाजी ताबड़तोड़, ऑस्ट्रेलिया का स्टार ऑलराउंडर है ये, और कैप्टन भी सबका होना चाहिए, हम लोगों का भी बेस्ट होना चाहिए। डी हेमलता वैसे क्रिकेट करियर पे और डोमेस्टिक में तो गेंदबाजी करती है और आक्रामक बल्लेबाजी करती है, तो गेंदबाजी करेगी तो बहुत ज़्यादा बढ़िया, लेकिन गेंदबाजी करने के चांस बहुत कम है, करे भी तो एक से दो ओवर कर सकती है। तो डी हेमलता पहले बल्लेबाजी में ज़्यादा बढ़िया रहेगा। वेदा कृष्णा मूर्ति आक्रामक बल्लेबाजी के लिए जाते हैं, मिडिल पे आते हैं, हालांकि जीएल पे ट्राई करना, थोड़ा सा बल्लेबाजी इनका नीचे है। के ब्राइस की बात की जाए, आपको पता होगा ये स्कॉटलैंड का एस ब्राइसी, के ब्राइसी जो रहता है विकेट कीपिंग में एक, तो काफ़ी स्टार ऑलराउंडर किन का है, तो स्कॉटलैंड का। स्कॉटलैंड की टीम जो थोड़ा सा वीक मानी जाती है बाकी इंडिया ऑस्ट्रेलिया की तुलना में, लेकिन गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों करेगी तो इंपॉर्टेंट रहेगा, अच्छा खासा गेंदबाजी कर जाती है, लेकिन ट्राई करने के लायक है। पिच रिपोर्ट आने के बाद देखना। ली ताहू, आपको बता दें ली ताहू गजब का गेंदबाज है, न्यूजीलैंड का फास्ट गेंदबाजी करती है और आपको 8 से 10 गेंदे मिलेगा, 25 से 26 रन भी मार जाएगी, यानी आक्रामक बल्लेबाजी भी करती है। आपको पता होगा एमी सुतरवेट और ली ताहू का आपस में शादी हुआ है, दोनों गर्ल है, लेकिन इसमें से कोई एक फीमेल है, शायद एल ताहू यहाँ से गर्ल है और ए सुतरवेट जो वहाँ पर फीमेल है। तो खैर इन लोगों से हम लोगों को मतलब नहीं रखना चाहिए, भोज वोज खाने के लिए नहीं जाना चाहिए, शादी हुआ ये दोनों समझेगा। लेकिन ली ताहू एक बढ़िया गेंदबाज है, डेथ में भी डालना चाहिए, इंपॉर्टेंट रहेगा। स्पिनर की बात की जाए तो स्नेह राणा गजब की गुगली लेग स्पिन गेंदबाजी करते, स्नेह राणा से बेहतर स्पिनर इनके टीम पे नहीं है, एक गार्डनर से भी मैं बेहतर मानता हूँ। हालांकि ये ऑलराउंडर की भूमिका में होना चाहिए, बल्ले-, बढ़िया बल्लेबाजी भी कर लेता, लेकिन अच्छे अच्छे प्लेयर होने की वजह से इनका बल्लेबाजी रैंकिंग देखोगे आपको 9वें नंबर पे नजर आएगा, लेकिन है तो काफ़ी बढ़िया काबिलियत रखती है। टी कन्वर जीएल पर ट्राई करना, मेघना सिंह 4 ओवर कंप्लीट करना चाहिए फास्ट गेंदबाजी में ली ताहू के साथ मेघना सिंह करना चाहिए, और ये इंटरनेशनल भी इंडिया के खिलाफ खेली है, बुरा ऑप्शन नहीं है, ट्राई करने लायक तो है। मुंबई इंडियंस एक मुकाबला ऑलरेडी खेल के आ रही मेरे भाई, एच मैथ्यूज नजर रखना, कैप्टन वीसी का तगड़ा चॉइस होगा एच मैथ्यूज जो वेस्ट इंडीज से बिलोंग करती है। 2 ओवर डाली 0 पे आउट हो गए, लेकिन इनका करियर रिकॉर्ड जबरदस्त है, इनको मैंने कैप्टन बनाकर 1 लाख प्लस रुपया विन किया था, आप लोगों को याद होगा।
एन स्काइबर ब्रंट यहाँ से देख सकते हो, देखो एन स्काइबर ब्रंट यहाँ से नीचे जाएगा और यास्तिका भाटिया ओपन करेगा। मैं यहाँ पर थोड़ा सा प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन में मैंने गलत कर दिया, तो एन स्काइबर ब्रंट जो तीसरे नंबर पे आएगा, यास्तिका भाटिया चौथे नंबर पे। पांचवें नंबर पे आपको हरमनप्रीत कौर दिखाई देगा, अपने इंडिया की कैप्टन, और गजब की आक्रामक बल्लेबाजी करती है, तो याद रखना। एमिलिया केर न्यूजीलैंड का स्टार ऑलराउंडर, किसी भी स्थिति में विकेट लेने की क्षमता रखती है और साथ में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी भी करने की क्षमता रखती है। तो कैप्टन वीसी का ये भी तगड़ा चॉइस। देखो इनके पास तीन बेस्ट कैप्टन वीसी का चॉइस है, एच मैथ्यूज, एन स्काइबर ब्रंट और तीसरा एमिलिया केर। तो तीनों का तीनों कैप्टन वीसी देख सकते हो। एक तो वेस्ट इंडीज से बढ़िया प्रदर्शन करते स्टार ऑलराउंडर, एक है इंग्लैंड का स्टार ऑलराउंडर, एक है न्यूजीलैंड का। अमनजोत कौर पार्ट टाइम गेंदबाजी, फुल टाइम बल्लेबाजी, लेकिन बल्लेबाजी थोड़ा नीचे करती है। इस संजना जीएल पे ट्राई करना, याद होगा लास्ट मुकाबले में छक्के जड़ के इन्होंने विन कराई थी, तो गजब की खेलती है और ठीक ठाक है। पूजा वस्त्राकर इंडिया की तरफ से बेस्ट ऑलराउंडर की सूची में ये आती है, गजब की फास्ट गेंदबाजी, बल्लेबाजी भी ताबड़तोड़ करती है। हमें लगता है इनका बल्लेबाजी एमिलिया केर के बाद होना चाहिए पूजा वस्त्राकर का। खैर देखो क्या होता है, विकेटें ना गिरे ज़्यादा तो इन्हें प्रमोशन भी मिल सकता है। शबनम इस्माइल की बात की आपको पता होगा, ये साउथ अफ्रीका से बिलोंग करते, गजब की फास्ट गेंदबाज, सबसे अधिक फास्ट गेंदबाजी अगर यदि अभी के टाइम पे कर रहे तो वो एस इस्माइल है पूरे वोमेन्स वर्ल्ड में देखा जाए तो। के बालाकृष्णन की बात की जाए, जीएल पर ट्राई करना, सईका इसाक ये होगा ट्रंप कार्ड। जैसे इस हसा को मैंने वीडियो टीम पे पिक किया और मैंने बताया कि ट्रंप कार्ड होगा, वही सईका इसाक भी ट्रंप कार्ड हो सकती है। कब? जब लगे कि बेथ मूनी, पी लिचफील्ड और एज दियुल, ये तीन में से कोई दो फ्लोप जाएगा, दो फ्लोप जाएगा तो पूरे के पूरे संभावना रहेगा। इस इस्माइल का गेंद अगर यदि संभाल कर खेलती है तो सईका इसाक स्पिनर है, इस पे अटैक करेगी और विकेटें दे सकते हैं। इनका करियर रिकॉर्ड बुरा नहीं है मेरे भाई, डोमेस्टिक में बढ़िया करती है, इंटरनेशनल में भी कुछ मुकाबले में इन्हें मौका मिला है। तो ये सभी बातों को आपको ध्यान रखना। एक टीम मैं खुद देता हूं, खुद से एक दो चेंज करोगे रिजल्ट तगड़ा आएगा। तो मेरे भाई मुंबई इंडियंस ने एक मुकाबला खेल रखी है वोमेन की टीम, तो क्या हुआ था एच मैथ्यू जीरो में यास्तिका भाटिया ने यहाँ पर संतावन का रन दिया, इंडिया से बिलोंग करती है, इंडिया के पिच को भली भांति जानती है। एन स्काइबर ब्रंट सत्रह पे उन्नीस, हरमनप्रीत कौर ने पचपन, अमिलिया केर ने चौबीस, छक्का जड़ के किसने विन किया था? इस संजना ने छक्के जड़ के विन करा। यहाँ पर मैंने बोला ना एमिलिया केर के बाद पूजा वस्त्राकर को आना चाहिए, शायद वो प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन मैंने सटीक नहीं दे पाया, पूजा वस्त्राकर ही आना चाहिए। गेंदबाजी क्या रही? गेंदबाजी बिल्कुल भी खास नहीं रही, साधारण रही। एन स्काइबर एमिलिया केर दो दो विकेट जरूर ले गए।
इस इस्माइल ने भी शुरुआती झटके दिया, दबाव बनाया, बाकी सारे सारे फुल हो गए। तो खास गेंदबाजी मैं नहीं कर सकता हूँ, खासकर वोमेन्स में रन बनाना मुश्किलें आती है। लेकिन इंडिया के पिच में बल्लेबाजी करना आसानी है, बैटिंग पिच बनाया गया है, लेकिन यहाँ पर अच्छे गेंदबाज भी चमकते हैं। तो मेरे भाई ज़्यादा कुछ नहीं देखेंगे, सीधे कॉम्बिनेशन के ऊपर बात करेंगे जो इंपॉर्टेंट है। लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो मेरे भाई तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूं। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहां पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूं, वो भी बेहतर तरीका से। देखो मुंबई इंडियंस की तरफ से जो सेफ प्लेयर है, फिक्स प्लेयर जो कि सारे टीम पे होना चाहिए, कुछ भी हो जाए, ये तीन देख रहे हो, तीनों कैप्टन बीसी के बारे में सोचना, ड्रॉप का तो सोचना है भी मत, तीनों को पिक करना है। यहाँ से देखो एस इसाक को यहाँ से पिक करेंगे, शबनम इस्माइल को पिक करेंगे। पांच प्रॉपर गेंदबाज पूजा वस्त्रा का जीएल का ट्रम्प कार्ड होगा, याद रखना है। बाकी यहाँ से देखा जाए हरमनप्रीत कौर पहले बल्लेबाजी में, ये वाई भाटिया, ये छह प्लेयर देख रहे हो ना, इंपॉर्टेंट है इनके तरफ से। बल्लेबाजी में हरमनप्रीत कौर सात। अगर यदि ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर लेना चाहते हैं मुंबई इंडियंस की टीम से तो ये सात प्लेयर गजब का। अब देखो ये तो विकेट कीपिंग में बेस्ट प्लेयर है ही, ये तीनों कैप्टन बीसी का तगड़ा चॉइस है। फास्ट गेंदबाजी में सबसे बेस्ट एस इस्माइल लग रहा है, स्पिन गेंदबाजी में सबसे बेस्ट साइका इसाक लग रहा है, बल्लेबाजी में सबसे तगड़ा हरमनप्रीत कौर लग रहा है। तो भाई ड्रॉप करोगे किसको? अब चलिए सामने वाली टीम की तरफ चलते हैं। देखो सामने वाले टीम की तरफ से चलोगे तो वहां पर पहला नाम मिलेगा ए गार्डनर, जो कि सबके टीम पे होना चाहिए। अब मुझे ऐसा लगता है ली ताहुहु भी टीम पे होना चाहिए, स्नेह राणा भी टीम पे होना चाहिए, लेकिन रुको सारे को पिक कर लोगे तो ग्यारह प्लेयर ही तो पिक करना है। अब देखो डबल विकेट कीपर में बेथ मुनी का नाम आता है, चलो बेथ मुनी को पिक किया, पी लिचफील्ड यहाँ से याद रखना, लेकिन मैं यहाँ से स्नेह राणा को पिक करूंगा और अगला हमारा होगा ली ताहुहु। अब देखो अगला प्लेयर कौन कौन से, पी लिचफील्ड हो गया, एस दियोल हो गया, बहुत सारे हैं। तो कब किनको ड्रॉप करना है, जीएल का तगड़ा टीम बनेगा मेरे भाई, तगड़ा टीम बनेगा। सिर्फ इन्हीं चारों के ऊपर कैप्टन बीसी आपको जाना है, कैप्टन बीसी ये चार से बेहतर नहीं। अब भले इस हसा जो नाइन्टी में मैंने बताया उनके जगह कोई अदर गेंदबाज पांच विकेट लेकर कैप्टन बीसी निकल जाए तो वो अलग की बात है, लेकिन जो हकीकत एक प्रेडिक्शन के तौर पे देखोगे तो ये पांच कैप्टन बीसी सॉरी चार कैप्टन बीसी का तगड़ा चॉइस है। तो इन चार में कैप्टन बीसी रोटेट करना, बाकी एक एक प्लेयर को रोटेट करोगे बल्लेबाजी सेक्शन में कैसे, यहाँ से जैसे कि एस इसाक को एक बार ड्रॉप करके अदर गेंदबाज बल्लेबाज विकेट कीपर जहां हुआ चले गए, एस इस्माइल को एक बार ड्रॉप करके पूजा वस्त्राकर वगैरह, एज दियोल पीलिस फील्ड, मतलब कि करते जाना है। जीएल आएगा ऐसे वोमेन मैच में भैया खुद का कॉन्फिडेंट, खुद का नॉलेज, खुद का एक दो चेंज आपको जीएल विन करवाएगा। बाकी आपका भाई पूरा कोशिश करेगा, लेकिन एक दो टीम आप खुद से छेड़खानी किया करो, हर मैच में आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। तो भगवान से आशा करते लक्ष्मी माँ, बिसरी माँ एवं सरस्वती माँ, भगवान जो भी हो बिसरी माँ, सबसे आशा करते हैं हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए, ज़बरदस्त तरीका से विन करें, निरंतर आगे बढ़े।